जय हिंद दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है defence update के और एक फ्रेश एपिसोड में। दोस्तों आज के वीडियो का हेडलाइन कुछ इस तरीके का है। Aero India में पेश किया गया twin engine deck based fighter aircraft के एक डिफरेंट Design Tapas और Archer के बाद एडीई की तरफ से बनाया जा रहा है high altitude long endurance drone. जल्द शुरू होगा Rudram-1 का यूजर ट्रायल। Aero India में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से शोकेस किया गया तेजस मार्क वन के FOC कॉन्फ़िगरेशन के एयरक्राफ्ट। जल्द शुरू होगा Archer ड्रोन के हथियारों का ट्रायल। आर्मी की तरफ से QRSAM को लेकर दिया गया ऑर्डर। फिलीपींस के अधिकारियों के ब्रह्मोस मिसाइलों के ट्रेनिंग हुआ संपूर्ण। गवर्नमेंट के तरफ से मीडियम रोल हेलीकॉप्टर के डेवलपमेंट को लेकर अनुमति का इंतजार। टोयोटा के बाद अब हुंडई भी पाकिस्तान में होने जा रहा है बंद। और फाइटर एयरक्राफ्ट के बाद अब रशिया भारत में एयरलाइन एयरक्राफ्टों को भी बनाने को लेकर कर रहा है तैयारी। तो दोस्तों चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सभी विषयों के बारे में जानते हैं डिटेल में। दोस्तों फिलहाल एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी मतलब एडीए के तरफ से twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों के Design के काम के साथ साथ इसके सबसे क्रिटिकल पार्ट मतलब पीडीआर का तैयारी किया जा रहा है। वहीं पे Aero India 2023 में भी twin engine deck based fighter aircraft के एक काफी जाना पहचाना मॉडल को पेश किया गया था, पर पोस्टर में एक ऐसे एयरक्राफ्ट को दिखाया गया जिसे देख के सभी को अंदाजा लग गया कि ये थोड़ा अलग है, मतलब Design में थोड़ा बदलाव के साथ एक नए मॉडल को Aero India 2023 के दरमियान पेश किया गया। अब दोस्तों नया पोस्टर में जो twin engine deck based fighter aircraft को दिखाया गया उसमें लीडिंग एज एक्सटेंशन और कैनट डेल्टा विंग तो है ही, लेकिन इसके जो डाइवर्टलेस सुपरसोनिक इंटेक है उसे थोड़ा ऑप्टिमाइज किया गया है और फ्रंटल रेडोम को भी थोड़ा अधिक स्टेल्थी किया गया है। हालांकि पुराने मॉडल के जैसे इसमें भी आईआरएसटी सिस्टमों को सेम जगह में ही रखा गया है। दोस्तों एडीए के जैसे एडीई की तरफ से भी एक बड़ा जानकारी दिया गया है। एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट जो कि भारत में ड्रोनों के ऊपर काम करता है, रिपोर्ट के मुताबिक अब Tapas और Archer-NG जैसे ड्रोनों के बाद एक हाई ऑल्टीट्यूड लॉन्ग एंड्योरेंस श्रेणी के अनमैन एरियल व्हीकलों के ऊपर काम कर रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक इसे लेकर जो फिजिबिलिटी स्टडी है उसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और एयरफोर्स के साथ मिलकर एक तरीके से कंप्लीट भी किया जा चुका है। अब दोस्तों ये जो हाई ऑल्टीट्यूड लॉन्ग एंड्योरेंस श्रेणी के ड्रोन का बात कहा जा रहा है, ये असल में एडीई की तरफ से बनाए जाने वाले चौथा ड्रोन होगा। इससे पहले Archer एसआर मतलब शॉर्ट रेंज के unmanned aerial vehicle, Tapas BH two zero one medium altitude long endurance unmanned aerial vehicle और Archer-NG जैसे ड्रोनों के ऊपर एडीई के तरफ से काम किया जा चुका है। अब दोस्तों ये हाई ऑल्टीट्यूड ड्रोन को लेकर Aero India में जो जानकारी दिया गया है उसके मुताबिक ये सिंगल इंजन के turboprop driven unmanned aerial vehicle होगा, जो कि इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस कम्युनिकेशन और इलेक्ट्रॉनिक सपोर्ट मेजर पेलोड को कैरी कर सकेगा। हालांकि इसमें स्टैंड ऑफ कैपेबिलिटी भी होगा और इंटेलिजेंस गैदरिंग के साथ साथ हमला करने का भी सुविधा होगा। पांच टन के टेक ऑफ वेट के साथ ये दो टन के पेलोड को ले सकेगा और पैंतालीस हजार फीट के ऊंचाई में सैटेलाइट कम्युनिकेशन के द्वारा ये ऑपरेट करेगा। अब दोस्तों इसके अलावा Aero India में Rudram-1 मिसाइल को लेकर भी एक बड़ा जानकारी दिया गया है। बेसिकली जेंस मीडिया हाउस की तरफ से defence research and development organisation के हवाला देते हुए ये बताया गया है कि जो Rudram-1 anti radiation missile है, जिसे कि दुश्मन के एयर डिफेंस सिस्टम और रडारों को तबाह करने के लिए स्वदेशी तरीके से बनाया गया, उसका यूजर ट्रायल जल्दी शुरू हो सकता है। हालांकि दोस्तों इसका जो डेवलपमेंट ट्रायल है ये सुखोई थर्टी एम के आई एयरक्राफ्टों के द्वारा पहले ही अंजाम दिया जा चुका है। रिपोर्ट के मुताबिक इसके यूजर ट्रायल को लेकर डीआरडीओ जो प्लान कर रहा है उसके मुताबिक इस साल के मध्य तक यूजर ट्रायल शुरू हो जाएगा। दोस्तों Rudram-1 असल में dual pulse solid propellant rocket motor के एक ऐसा मिसाइल है जो सुपरसोनिक रफ्तार में ट्रैवल कर सकता है और जमीनी ठिकानों को तबाह कर सकता है। दोस्तों हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से भी अपने एक नए प्रोडक्ट को Aero India में पेश किया गया और दोस्तों ये प्रोडक्ट है single seated Tejas mark one के FOC मतलब फाइनल ऑपरेशन कॉन्फ़िगरेशन के एयरक्राफ्ट। बेसिकली दोस्तों ये जो एयरक्राफ्ट है ये इंडियन एयरफोर्स के द्वारा बत्तीस एयरक्राफ्टों के पहले ऑर्डर के अंतर्गत खरीदा गया है और सेकंड बैच के या फिर कहे तो दूसरे स्क्वाड्रन के रूप में इन्हीं एयरक्राफ्टों को इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में शामिल किया जा रहा है। और दोस्तों ऐसा टोटल सोलह एयरक्राफ्टों को FOC स्टैंडर्ड में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से बनाया जाना है। दोस्तों जो FOC स्टैंडर्ड के एयरक्राफ्ट को प्रदर्शित किया गया है, रिपोर्ट के मुताबिक इसमें S P J E W pod, Astra beyond visual range air to air missile, बारह सौ लीटर के drop tank, lightning targeting pod, ढाई सौ किलोग्राम के आयरन बॉम्ब, ढाई सौ किलोग्राम के laser guided bomb, I W V V R missile आठ सेवेंटी थ्री जैसे मिसाइलों को लगाया जा सकता है। दोस्तों Archer अनमैन एरियल व्हीकल को लेकर भी एक बड़ा खबर है और ये खबर है इसके वेपन ट्रायल शुरू होना। रिपोर्ट के मुताबिक short range Archer vehicle weaponised मतलब S R U V W, जिसे कि Archer वन या Rudram-1 भी कहा जाता है, ये जल्द ही अपने मिसाइलों के डेमोन्स्ट्रेशन शुरू करेगा। मतलब इस तरीके के अनमैन एरियल व्हीकल के द्वारा कैसे हथियारों को दाग के दुश्मन के ठिकानों को तबाह किया जाता है उसका डेमोन्स्ट्रेशन या कहे तो ट्रायल जल्दी शुरू होने जाना है। और दोस्तों ये भारत के लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट होगा क्योंकि ये पहला ऐसा ड्रोन होगा जो हथियारों से लैस होगा और एक तरीके से आप कह सकते हैं कि ये ड्रोन इंडियन आर्म फोर्सेस के बेड़े में बायरेक्टर टीवी टू जैसे ही कामों को अंजाम देगा। दोस्तों बारह घंटे तक लगातार फ्लाई करने वाले ये जो ड्रोन है ये काफी छोटा पेलोड को लेकर तो उड़ान भरेगा, लेकिन भारत के लिए ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट लेके आएगा। दोस्तों Indian Army की तरफ से भी एक बहुत बड़ा खुशखबरी दिया गया है और दोस्तों ये खुशखबरी है नए हथियारों का ऑर्डर। रिपोर्ट के मुताबिक Indian Army की तरफ से पांच quick reaction surface to air missile weapon सिस्टमों को खरीदने को लेकर ऑर्डर दे दिया गया है और ये ऑर्डर भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड को मिला है। पांच सिस्टमों में से पहले सिस्टम का डिलीवरी Indian Army को साल दो हज़ार चौबीस में किया जाएगा। दोस्तों quick reaction surface to air missile के एक बैटरी में करीबन बहत्तर के आसपास मिसाइल होगा, मतलब टोटल तीन सौ साठ मिसाइलों को Indian Army के द्वारा पहले बैच के अंतर्गत खरीदा जा रहा है। दोस्तों ये मिसाइल हाई ऑल्टीट्यूड में भी अपने प्रदर्शन दिखा चुका है और माना जा रहा है कि इन मिसाइलों को Indian Army की तरफ से हाई ऑल्टीट्यूड एरिया मतलब चाइना के साथ लगे हुए बॉर्डर के नजदीक ही डिप्लॉय किया जाए। दोस्तों फिलीपीन को जो ब्रह्मोस मिसाइल बेचा गया है उससे लेके भी एक बड़ा खबर है और ये खबर है कि फिलीपीन के जो नेवी के अधिकारी ब्रह्मोस मिसाइलों को ऑपरेट करने को लेकर भारत में ट्रेनिंग ले रहे थे वो अपना ट्रेनिंग अब संपूर्ण कर चुका है।
दोस्तों इस बात का जानकारी chief of naval staff admiral R Hari Kumar के तरफ से दिया गया। रिपोर्ट के मुताबिक ये जो ट्रेनिंग है ये 23 जनवरी से लेकर 11 फरवरी 2030 के दरमियान चला और 11 फरवरी के दिन ये अब कंप्लीट हो चुका है। आप सबके जानकारी के लिए बता दूं कि फिलीपीन फिलहाल ब्रह्मोस मिसाइलों के पहला एक्सपोर्ट कस्टमर है और ये ट्रेनिंग खत्म होने के साथ साथ अब फिलीपीन को मिसाइलों की डिलीवरी भी जल्द ही शुरू कर दिया जाएगा। हालांकि कुछ रिपोर्टों में डिलीवरी शुरू हो गया बोल के भी दावा किया जा रहा है। जबकि दोस्तों इंडिया के मल्टी रोल हेलीकॉप्टर को लेके थोड़ा चिंताजनक खबर है, क्योंकि बताया जा रहा है कि इसे लेके अभी भी गवर्नमेंट का अनुमति का इंतजार है। दोस्तों 1.22 बिलियन डॉलर के लागत से काफी महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट मतलब IMRH का शुरुआत किया जाना है। और दोस्तों ये महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि इसका इस्तेमाल करके Indian Army और इंडियन एयरफोर्स के बेड़े से साढ़े तीन सौ से भी अधिक हेलीकॉप्टरों को रिटायर किया जाना है और आने वाले समय में एम आई सेवनटीन जैसे और एम आई एट जैसे हेलीकॉप्टरों के जगह इन्हीं हेलीकॉप्टरों के द्वारा भरे जाना है। पर रिपोर्ट के मुताबिक अभी भी हेलीकॉप्टरों को डेवलप करने वाला संस्था मतलब हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के तरफ से गवर्नमेंट की अनुमति का इंतजार है और एक बार अनुमति मिलने के बाद ये प्रोजेक्ट का शुरुआत कर दिया जाएगा। रिपोर्ट के मुताबिक साल 2028 से एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टरों को रिटायर किया जाना है और इसीलिए ये जो अनुमति है ये जल्द से जल्द चाहिए। दोस्तों पाकिस्तान से एक बहुत ही बड़ा खबर आ रहा है और दोस्तों ये पाकिस्तान के लिए बहुत ही दुखद खबर है, क्योंकि रिपोर्ट के मुताबिक टोयोटा की तरफ से अपने ऑपरेशंस को पाकिस्तान के अंदर शटडाउन करने के बाद अब South Korean company मतलब हुंडई की तरफ से भी अपने ऑपरेशंस को शटडाउन करने का तैयारी किया जा रहा है। बेसिकली दोस्तों इसके पीछे कारण है पाकिस्तान का गिरता हुआ इकोनॉमी और पाकिस्तान के बैंकों के द्वारा लाइन ऑफ क्रेडिट ना जारी करना। लाइन ऑफ क्रेडिट ना जारी कर पाने के कारण पाकिस्तान के अंदर जो इन गाड़ियों का असेंबली हो रहा था उसके लिए पार्ट्स को मंगाना संभव नहीं हो पा रहा है। और दोस्तों इस तरीके से अगर पार्ट्स नहीं आता है तो कंपनी को मजबूरन पाकिस्तान के अंदर अपने ऑपरेशंस को शटडाउन करना पड़ रहा है। कुल मिला के दोस्तों आने वाले समय में पाकिस्तान में जिस तरीके से पेट्रोल का प्राइस बढ़ रहा है और जिस तरीके से एक के बाद एक गाड़ियों के कंपनी बंद हो रहा है, इससे पाकिस्तानी गधा गाड़ी को ही चलाने पे मजबूर हो जाएंगे। वीडियो का सबसे आखिरी अपडेट रशिया की तरफ से है और बताया जा रहा है कि फाइटर एयरक्राफ्टों के बाद अब रशिया भारत में कॉमर्शियल एयरलाइनरों को भी बनाने को लेकर प्रस्ताव रख रहा है। बेसिकली रशिया के जो सुखोई सुपरजेट 100 है जो कि एक रीजनल एयरलाइन एयरक्राफ्ट है, इसे रशिया अब भारत में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के साथ मिलकर बनाना चाहता है। रशिया भारत के मार्केट को देखते हुए इन एयरक्राफ्टों का एक पोटेंशियलिटी को तलाश रहा है और रशिया का मानना है कि अगर ये भारत में प्रोड्यूस होता है तो इन एयरक्राफ्टों के भाग्य ही खुल जाएगा। ऑलरेडी प्रतिबंधों के कारण रशिया में बनने वाले ऐसे एयरक्राफ्ट काफी नुकसान में जा रहा है। और दोस्तों ये भी खबर है कि एम सी ट्वेंटी वन जैसे बड़े आकार के एयरक्राफ्टों को भी भारत में बनाने को लेकर रशिया सोच विचार कर रहा है और ये सभी को फिलहाल डिपेंड करता है भारत के ऊपर। और अगर भारत की तरफ से अनुमति दिया जाता है तो आने वाले समय में ये भी भारत में बन सकेगा। दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।